थोड़े ब्राड ब्रीफ मैं करना चाहूंगा जिस पर जिन आंकडों पर मंत्री मंदल ने आज निलने लिया है। सभी राजियों को एक करोड कैपिटल एसिस्टन्स के रूप में रेंद देने की कोशना की थी और उसी के अलोक में बिहार को 8,046 करोड का अलोकेशन एक रंगांकन हुआ था 8,046 करोड का उस मद में अभी तक हम लोग को पहली केस्ट के रूप में 4,029 करोड बेमुक्त इसे मुख्य रूप से जो योजनाय स्विक्रित हैं और जो रिलीजस हुए हैं मैं विभाग और पढ़ देता हूँ एनरजी उर्जा विभाग जो वर्तमान में जो संचालित योजनाय हैं 8,043 करोड स्विमुक्त हुए हैं उर्जा विभाग के पत्र निर्वान विभाग के लिए 929,929 करोड रूरल वर्ग्स डिपार्टमेंट के लिए 389 करोड वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट के लिए 190 हेल्थ डिपार्टमेंट के लिए 706 साइंस और टिक्नॉलिज डिपार्टमेंट के लिए 234 इसमें जितने भी औद्रिविक शेतर ने विकास लिए किस्तों में आया है पांसो दो करोड़ एक किस्त में है। 232-217 कुल मिला के 735 क्रोड उद्रिव विखा को मिला है। जहां तक एक Energy Department, Road Department, Rural Department, Water Resources Department, Health Department, Science and Technology Department हैं, यह सारी जो वर्तमान में चालू योजनाय हैं जो भारे बिहार सर्कार ने प्रसासने के स्विकृती दी थी अब अब वर्तमान में संचालित हैं, उनके वित पॉशंच के लिए यह राशी इस्तमाल होगी, बहुत सारे कॉन्ट्रक के payments रुखे हुए थे अब यह जो राशी है इससे अब उनका बुक्तान हो जाएगा तो इसी के लिए आकस्मिक्ता निदी से इसका बजट प्रवधान नहीं था क्योंकि बजट में यह प्रोविशन नहीं था यह गोशना बजट बनने के बाद भी थी इसलिए आकस्मिक्ता न PCF बिहार अकस्मिक्ता मत से निकासी के स्विक्रिती दी है जिसमें पत निर्मान में 924.13 करोड उद्योग विभाग में 502.93 करोड पाट टू का स्वास विभाग में 706.94 कूरजा विभाग में 484 करोड ग्रामीन विकास विभाग में 389.29 विज्ञान प्रादेगी विभाग में 234.77 करोड और साथी साथ आदव प्रबदन विभाग जो वर्तमान में आबदा में राशी विमुक्त की जारी है उस वो घड़ गई थी उसमें 130 करोड विध विभाग को जो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना चल रही है उसमे राशी गड़ गई थी तो 200 करोड और उद्योरू बेवा का पार्ट वन जो लोन है 232 करोड तेरानवे लाग तो 3444.99 बीस 3474.9920 करोड का बिहार अकस्मिक्ता निदी से अग्रेन निकासी की स्विक्रिती दी है तो ये बहुत मैंने ये समेकित कर दिया है आपको हर ये राशी बिहार अकस्मिक्ता निदी से निकासी की स्विक्रिती दी है जिसमें से विभिन योजनाओं के लिए राशी उपलब्द होगी तो मैं संसेट मैं अपने कैबिनेट नोट में जाओंगा इसे समय इसमें आपको पता होगा रभी विपनन मौसम दो यार्व तेईस संस्ताओं ये चे जर लोन लेने की स्विक्रिती दीए आप में याद होगा कि हम प्रिक्यूरमंट आज के दिन में राजे में शुरू हो गया है और प्रेक्यूरमंट के लिए राशी की अव्शक्ता होती है तो प्रेक्यूरमेंट के लिए 6,000 करोड की राशी रिम के और इसके लिए राजय सरकार ने गैरंटी दी है तो ये मैत्वपून एजंडा है सहिकारता विभाग का ये जो हमारे खरीफ मौसम में जो फसल का विपनन है और रभी मौसम के विपनन का है और इसमें करीड़ शत्रा योजनाएं की स्विक्रति दी है इसमें मुरारपूर दागोदयपूर मुजफरपूर का है और इसमें मुजफरपूर दागोदयपूर मुजफरपूर का है और इसमें मुजफरपूर का है दोनार है दरवंगा में उसका है नवानगर बकसर का है और IT Incubation Center पटना का है पाटली पुत्र अधिके क्षेतर में और BSFC भवन ब्यार BSFC का जो पटना में भवन है उसमें Startup Hub बन रहा है स्टाटाप व्यपार के अंदर स्टाटाप Hub बन रहा है अब बड़ी राशिय है उसमें 29 क्रोड 38 लाग की राशिया बहुत बड़ा मेजर स्टाटाप Hub बन रहा है इन्वेस्मेंट प्रोमोशन कॉंप्लेक्स पटना में पांच करोड 47 का है अब पूर्णियार मज़फर मिन में खादी मौल है तो यह बहुत मैत्पूर्ण निरने है जो हमारे राजे में ओद्योगेक विकास के लिए 35.6 कि सिकंदरपूर औधिक सेटर पटना का विकास है इसमेड़ागलपूर वरारी भागलपूर का विकास है हाजिपूर वहसाली औधिक सेटर इसका विकास है कुमारबाद वस्यम चंपारण यक्षेत्र का विकास है। बीटा फेस्टू अधिलिक शेत्र का विकास है मजफर पूर अधिलिक शेत्र का विकास है यह 23 होगा यह 22 में होगा देखिए आप इधर सुनिए अब मदर आप इधर धियां दीजें कि मैं समयकित रूप से समयकित कर दिया हूं सकरी में है यह डिटेल इसमें नहीं है आप इसको डिटेल नहीं है डिटेल पढ़ रहा हूं सिवान अधिविक शेत्र का है न्यू सिवान हतवाल लोहट बेगुस सराय फिर भूरजन का है और नगर लॉजिस्टिक विकास कारे का है और पीम गती शील डाटा सेंटर का है तो यह और किशेत्र के विकास का है जिसमें उसके बॉंडरी है उसके रोड है उसके नाले है जो बिने विभ्यन और किशेत्र के विकास के लिए यह राशी आब अंचत की गई है चल रहे हैं उसके लिए 303 89.292 करोज का यह बीसी अफ से निगासी हुई का सुकृति दिया है ज यह प्याल संसॉदन विभाग विग्यानयय प्रदयकिक विभाग को जो स्कीम है उसके अंतरगात 234.77 करोड बिहार अकस्मिकता निदी से निकासी की स्विकृति दी है जिसके बारे में मैंने का हुआ उर्जा विभाग को 484 करोश की अगरिंद निकासी की स्विकृति दिय है BCF में जिसके बारे में मैंने कहां स्वास विभाग को 706 करोड 94 लाग यह अगरिन निकासी की सुकृति दी है यह भी उसी का पाठ है पत्र निर्मान विभाग को 9 अरव 24 करोड तेरा लाग रुपे 924 करोड तेरा लाग रुपे अगरिन निकासी की सुकृति दी है तो यह आपदा प्रण्दम विभाग को 130 करोड जो अल्प वर्षापात के कारण उत्पन सुखाड के परिपेक्स में जो विशेश आयता दी जारी है उसके अंतरगात 130 करोड अगरिन निकासी की सुकृति दी गई है और विद विभाग को राज सिक्षा विद निकाम जो स्टूडंट क्रेटिक कार चलाता है उसको 200 करोड के अगरिन निकासी की सुकृति दी है तो यह है थे आपके जो बीसी एफ जो बिहार कंटेजिंसी फंड से निकासी है और जिसकी कुल राशी 3474 कर करोड 99,20,000 रुपे है इसका मैंने ब्रेक अप दिया है मेरे का उसे सब को यह डीटेल वाच्पास ठोका जल संसादम विभाग एक डीपी आर निर्मान के लिए स्विकृति दी है चे करोड 99,50,000 का बागमती बाड प्रबंधन युज्रां सिर्मिया पुईया बागमती बा परामर्शी तो यह मॉडलिंग के लिए 6 करोड 99,50,000 प्रसास्थिक स्विकृति दी गई है ग्री विभाग ने 77 अगनी संवेदेशील थानों के लिए प्रतम चरह में एक एक अदद बड़ी अगनी शामन वहान जो बड़ा आपका अगनी शामन वहान है सततर अधर वाटर टेंडर उननिस टाइब उननिस टाइब का जो बड़ा ट्रक होता है टाइब भी वाटर तेंडर पांच हजार लेटर का फुली फाइबरेकेड़िट चैलीज करोड 20 लाग रुपे की प्रसास्थिक स्विकृति दी है तो सततर थानों में नए हमारे वो फ प्राप्सी है यह 220 करोड 11 लाख उनने सजार की है और इस थल आपको मैं बता देता हूं स्थल का डिटेल यह तीनों स्थल का पहला है पूरवी चंपारण में है यह जीवधारा और बापुधाम मुतियारी रेलवे स्टेशनों के बीच का है दूसरा है सारण में है कि खैरा पटेडी रेलवे स्टेशन के बीच स्तित है दरबंगा है लेहरिया सराय दरबंगा रेलवे स्टेशनों के बीच है